दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CLAT 2024 admission form fill up के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप common law Admission Test 2024 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे किस तरीके से भर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर दोस्तों CLAT 2024 की ये ऑफिशियल साइट खोल लेना है। फिर यहाँ पर आपको फॉर्म भरने से पहले इसकी जो डिटेल्स है सारी वो पढ़ लेना है। तो यहाँ पर पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटी इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटी फॉर CLAT 2024। तो यहाँ पर दोस्तों सारी जो यूनिवर्सिटीज़ है वो यहाँ पर CLAT का एग्ज़ाम कराती है, वो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। जैसे आपको यहाँ पर N L S I U, N A L S A R या एन एल I you, यहाँ पर जो भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन चाहते हैं तो उसका CLAT का एग्ज़ाम इसमें भर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों डाउनलोड ब्राउचर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, सारी यूनिवर्सिटी की डिटेल्स आपको मिल जाएगी, उसमें क्या कंडीशन है, एज क्या है, सब कुछ डिटेल्स आपको, क्वालिफिकेशन सब इसमें पढ़ लेना है। दोस्तों फॉर्म भरने से पहले अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले आपको डाउनलोड ब्राउचर पे क्लिक करके यहाँ से जो भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन चाहते हैं उसकी डिटेल्स सबसे पहले पढ़ेंगे, उसके बाद में ही आपको अप्लाई करना है फॉर्म अपना। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले ये यहाँ से फॉर्म फिलअप होता है। तो यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड वाला ऑप्शन मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको अपना एडमिशन फॉर्म भरने की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले your name, तो यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है और यहाँ पर अपना वैलिड मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी और यहाँ पर आपको एक पासवर्ड बना लेना है। पर आपका जो पासवर्ड आपको एक अक्षर कैपिटल में रखना है, बाकी छोटे में, स्मॉल में, और कुछ नंबर भी रखना है और स्पेशल कैरेक्टर भी आप डाल सकते हैं। दोनों में सेम पासवर्ड रखेंगे और रजिस्टर्ड बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालकर वेरीफाई करेंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों एक्टिवेट अकाउंट कर सकते हैं। यहाँ पर फिर आपको दोबारा से लॉगिन करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप जैसे लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आपका मोनो, यहाँ पर आपका डेटाबेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप अंडर ग्रेजुएट यूजी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या पोस्ट ग्रेजुएट पीजी के लिए, दोनों की सेम प्रोसेस है। जैसे आपको यूजी के लिए करना है तो यहाँ पर टिक करेंगे और अप्लाई फॉर CLAT 24 इस पर क्लिक करके ओके बटन पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखिएगा, नहीं तो आपको वीडियो मिस नहीं करना है, नहीं तो आपको कुछ स्टेप समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट करके रखें जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। तो सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले तो अपलोड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे, अपना फ़ोटो अपलोड करेंगे। इस तरीके से अपना फ़ोटो को चॉइस करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों इस एरो से आपको यहाँ से छोटी बड़ी कर लेना है, एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद में सही होने पर आपको सबमिट करना है तो आपका फ़ोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ोटो अपलोडेड हो चुका है। इसी प्रकार से यहाँ पर सिग्नेचर भी आपको अपलोड कर देना है। जेपीजी फॉर्मेट या पीएनजी फॉर्मेट में अपलोड हो जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको एप्लीकेंट फुल नेम, यहाँ पर आपका टेन प्लस टू की मार्कशीट में जो भी आपका फुल नेम है वो यहाँ पर अपना फुल नेम डाल देंगे। इस तरीके से यहाँ पर दोस्तों आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, आप मेल कैंडिडेट है या फीमेल कैंडिडेट। यहाँ पर दोस्तों आपको डेट ऑफ बर्थ, आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों आपको पेरेंट्स गार्जियन नेम यहाँ पर डाल देना है इस बॉक्स में। यहाँ पर do you qualify under NRI category, अगर आप एनआरआई कैटेगरी से हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर भी दोस्तों qualify under NRI sponsor category से आते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको यहाँ पर भी नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर ऑल कैटेगरी, आप जनरल है, ओबीसी, एससी, एसटी अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको आपका जो एससी, एसटी, ओबीसी का जो जाति प्रमाण पत्र होता है, कैटेगरी सर्टिफिकेट, वो यहाँ पर अपलोड करेंगे। अगर नहीं आते हैं, आप जनरल से है तो जनरल सेलेक्ट करेंगे। अगर जनरल सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको अंडर the disability में आते हैं तो यहाँ पर अपनी डिसेबिलिटी सेलेक्ट कर सकते हैं चालीस परसेंटेज और अपलोड करना पड़ेगा उसका डॉक्यूमेंट्स। अगर नहीं आते हैं तो नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप select candidate fall under BPL card रखते हैं आप, येलो यहाँ पर देख सकते हैं तो यस करना है, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों सेव करेंगे और फिर यहाँ पर अगले स्टेप के लिए इस एरो पर क्लिक कर सकते हैं या फिर कम्युनिकेशन डिटेल इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। दोस्तों अगली स्टेप आती है यहाँ पर आपकी करस्पॉन्डेंस एड्रेस। आप यहाँ पर अपना करस्पॉन्डेंस एड्रेस फुल एड्रेस डाल देंगे। यहाँ पर अपनी स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल देंगे। यहाँ पर दोस्तों अपने एरिया का पिन कोड डाल देंगे और यहाँ पर आपको अपना परमानेंट एड्रेस डाल देना है। अगर आपका दोनों एड्रेस सेम है तो आप दोनों में सेम डाल सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको एक अल्टरनेट कॉन्टैक्ट नंबर दे देना है, यहाँ पर अल्टरनेट ईमेल आईडी, और उसके बाद में सेव करेंगे और यहाँ पर अगली स्टेप के लिए इस एरो पर क्लिक करेंगे। दोस्तों अगली स्टेप आती है क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन डिटेल। तो यहाँ पर क्वालिफाई एग्ज़ाम आपने क्या किया है, तो यहाँ पर जैसे आपका जो क्वालिफाई एग्ज़ाम है वो यहाँ पर आर्ट्स सब्जेक्ट से किया है या कॉमर्स या ह्यूमैनिटीज़ या अदर या साइंस, वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर अपनी बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम डाल देंगे इस बॉक्स में। यहाँ पर दोस्तों आप, आप अपीयरिंग है या पास्ड है, जैसे अपीयरिंग करते हैं तो इस पर सेलेक्ट करके यहाँ से सेलेक्ट कौन से महीने में आप यहाँ पर पासिंग हो जाएंगे।
तो यहाँ पर जैसे आप ऑलरेडी पास्ड है तो यहाँ पर पास पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पर अपना मंथ, कौन से मंथ में पास हुए थे आप, और यहाँ पर पासिंग ईयर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको अपना परसेंटेज डाल देना है इस तरीके से, और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों सेव करेंगे और नेक्स्ट करेंगे यहाँ पर इस एरो पर। दोस्तों अगली स्टेप आती है यहाँ पर टेस्ट सेंटर प्रेफरेंस। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना इस लिस्ट में से जो भी आपको पहले एग्जामिनेशन सेंटर चाहिए वो पहला सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर फिर आपको दूसरा एग्जामिनेशन सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर तीसरा। इस तरह से आप यहाँ पर अलग-अलग एग्जामिनेशन सिटी चॉइस कर सकते हैं तीनों। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों सेव करेंगे और यहाँ पर इस एरो पर क्लिक करेंगे। तो अगली स्टेप आती है रिजर्वेशन। तो यहाँ पर दोस्तों आप National Law School of India University N L S N L S I U Bengaluru से आप यहाँ पर स्टूडेंट है इसके, तो यहाँ पर यस कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप नो पर टिक करेंगे। इसकी जो डिटेल्स चाहते हैं आप, जैसे यस करते हैं तो यहाँ पर आपको कर्नाटक स्टूडेंट कैटेगरी यहाँ आपको जो आपको रिजर्वेशन मिलेगा उसकी एलिजिबिलिटी यहाँ पर दी हुई है, इसके अंतर्गत आपको होना चाहिए। अगर नहीं है तो नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों इनके सामने पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, इसमें भी आपको सारी इसकी जो डिटेल्स रिजर्वेशन की मिल जाएगी, तो इसको आपको डाउनलोड करके ज़रूर से देखना है। यहाँ पर फिर आपको हैदराबाद, यहाँ पर ये यूनिवर्सिटी से आप यहाँ के हैं तो आप इस पर भी यस करेंगे, नहीं तो दोस्तों यहाँ पर इन सब पर आप अगर the National Law Institute University N L I U Bhopal से यहाँ पर एंड जम्मू कश्मीर रेसिडेंट है तो आप यहाँ पर are you a domicile of Madhya Pradesh, अगर आप एमपी के हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। उसका यहाँ पर डोमिसाइल मध्य प्रदेश, यहाँ पर दोस्तों उसकी जो एलिजिबिलिटी है वो यहाँ पर देख सकते हैं, तो यस करेंगे। ये अपने अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर सारी जो यूनिवर्सिटी है उस पर यस नो करना है, इसको ध्यानपूर्वक समझ लेना है, कोई भी मिस्टेक नहीं करना है। यहाँ पर दोस्तों इस डिक्लेरेशन बॉक्स पर टिक करेंगे, उसके बाद में यहाँ पर सेलेक्ट कंसेंट इस वाले ऑप्शन पर टिक करेंगे, उसके बाद में सेव करेंगे, यहाँ पर फिर ओके करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो जनरेट हो जाएगा, तो आपको इसको लिख लेना है फ़िलहाल के लिए। उसके बाद में यहाँ पर आपको वैलिड your email address इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी ईमेल आईडी को वैलिडेट करना है ओटीपी डाल के। सबमिटेड बट पेमेंट पेंडिंग, तो यहाँ पर आपको अपने फॉर्म की फाइनली पेमेंट करना पड़ेगा। अगर पेमेंट करने से पहले आप कुछ एडिट करना चाहते हैं, अपडेट करना चाहते हैं, तो यहाँ से आप एडिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों उसके बाद में यहाँ पर अपडेट एनएलयू प्रेफरेंस इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको एनएलयू नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी का प्रेफरेंस देना है। तो यहाँ पर आपको ध्यानपूर्वक समझना है, ध्यानपूर्वक ही आपको अपना प्रेफरेंस देना है। तो आपको सारा नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद में ही अपनी यूनिवर्सिटी का प्रेफरेंस देना है। जैसे आपको प्रेफरेंस फर्स्ट, तो यहाँ पर इस लिस्ट में से आपको कौन सा पहले चाहिए वो यहाँ पर पहले नंबर पर सेलेक्ट करना है। जैसे मान लीजिए आपको national law school of India university N L S I U Bengaluru, इस ये सही ये चाहिए आपको सबसे पहले नंबर पर, तो ये सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में प्रेफरेंस दूसरा, तो दोस्तों यहाँ पर इस लिस्ट में से मान लीजिए आपको दूसरा प्रेफरेंस यहाँ पर national law university N L U Jodhpur ये चाहिए, तो इस पर टिक करेंगे। उसके बाद में थर्ड प्रेफरेंस, तो यहाँ पर दोस्तों आपको थर्ड प्रेफरेंस मान लीजिए आपको यहाँ पर ये चाहिए Maharashtra national law university M N L U Mumbai, तो ये सेलेक्ट करेंगे। ये अपने अकॉर्डिंग आपको जो भी पहले चाहिए वो पहले आपको सेलेक्ट करना है। सारी यूनिवर्सिटी आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है दोस्त। उसके बाद में अपडेट प्रेफरेंस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपकी जो लिस्ट है वो यहाँ पर देख सकते हैं आप। क्लिक टू होम पेज पर जाना है। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको मेक पेमेंट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं do you previous question paper चाहते हैं आप, यहाँ पर पिछले साल का जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है वो चाहते हैं तो यहाँ पर यस कर सकते हैं। तो आप पाँच सौ रुपये ऐड होंगे। अगर आपको नहीं चाहिए तो नो पर टिक करेंगे। तो इस तरीके से आपको ये अपने अकॉर्डिंग यस नो कर देना है। उसके बाद में कंफर्म पेमेंट इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। पेमेंट पे नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपके सामने यहाँ पर ये विंडो, यहाँ पर दोस्तों विंडो ओपन हो जाएगी। तो आप यहाँ पर यूपीआई, फ़ोनपे या पेटीएम या फिर कार्ड से या फिर नेट बैंकिंग से या क्यूआर कोड से या नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं, आप यहाँ से जिस भी जिससे भी आप पेमेंट करना चाहते हैं उसके थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। जैसे ही आपकी पेमेंट होगी तो आपका फाइनली फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो दोस्तों उसका प्रिंट आउट निकाल के आपको सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप CLAT 2024 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।